जाहिन देवरियोन भाई देश में जगाँ जवा अंदोलन को देखते हुए सरकार दो और बड़ी फैसले ले चुकी है आप सभी लोग को पता होगा कल जैसे आइसा बोला गया था कि जिन लोग का एज साड़े सातरा से एकी साल तक लगता था उन लोग को एज में दो साल का छूट मिलेगा साड़ो से सातरा से त्यईस साल के बीच में जिन लोग का एज रहेगा उनका इंडियन आर्मी जीडी में अर्लाइन हो जाएगा लेकिन आज एज में पांच साल का छूट कर दिया गया गिरी मंत्राला ने अपने ट्वीटर पर ट्वीट कर दिया है ठीक ना और इसके साथी साथ जैसे जो हमारा आसाम राइफल का भरती होता है या C.A.P.F का भरती होता है उसमें जैसे यह जो इंडियन आर्मी की भरती कराई जाने वाली है ना चार साल के लिए अगर इसमें भरती हो जा रहे हो तो फिर आपको जैसे जब आप रिटायर होंगे तो आपको 10% छूट मिलेगा किसी भी भरती में जाओगे जो C.A.P.F के अंतरगत आता है या आसाम राइफल में तो आपको 20% का छूट मिलेगा जैसे हम लोग यह निसुकरते हाँ तो इंडियन आर्मी की भरती देखने जाते हैं तो इंडियन आर्मी की भरती में जैसे 10% का छ परसेंट का छूट मिलेगा अब ये बात मुझे नहीं समझा रहा है और इस पर कोई चार्चा भी नहीं किया है कि जब उसमें से हम रिटायर होकर वापस निकलेंगे तो हमारा तो ये जी नहीं बचेगा असाम राइफल में भरती देखने जाने के लिए ये बात भी तो आ जा आउं और जितने भी भाई आंदोलन कर रहे हो ना आप सभी लोगों से हाथ जोड का रिक्वेस्ट आयार आप जैसे दूसरे लोग को नुक्सान मत पहुचाओ मेरे भाई बहुत सारे लोग ऐसे है ना आंदोलन देखो यार इस समय ऐसा सिच्वेशन बन गया है सब लोगी क अठा हो गयो और सभी लोगों सभी लोगों तक ये बात पहुच गई है और पाले ऐसा नहीं होता था बस एक जगां के लोगी कठा होते थे तो सरकार सुनती नहीं थी अगर आप लोग अभी परजेंट टाइम में जो महोल है ना अगर सब लोग एक जुट हो जाओगे तो स अंदोलन मत करो लेकिन सरकारी संपती का नुकसान नहीं पहुचा वो सरकार का नहीं है वो हमी लोग के टेक्स से बनता है अगर आज आज आप लोग नुकसान पहुचा होगे ना तो आज से चार पान दिन बाद ऐसा पता चलेगा ना कि सारा का सारा समान महांगा हो गया है जो 2 रुपया मिलेगा वो 10 रुपया लेने लगेंगे सब। तो हमी लोगों को फिर टेक्स भरना पड़ेगा, हमी लोग के पैसे से फिर वो सारी की सारी समान आएंगे। तो इस डिये यार, आप लोग थोड़ा बहुत मतलब जैसे इसको कंट्रोल में रखो ठीक ना, मैं आप लोग के गुस्सा को समझता हूँ और बीस्तारी को जो दिल्ली में अंदोलन होने वाला है, वहां पर आप लोग को ऐसा नहीं करना है, ठीक ना, सामिल तो होना है, सब को होना है, लेकिन हम लोग अपने हक के लिए वहां पर चलेंगे, ललाई के लिए नहीं ठीक है ना, सरकारी समपत्ती को नुक्सान पहुचाने के लिए नहीं, देखो सरकार बहुत जल्द जल्द फैसला ले रही है, इगारा बजे अभी सरकार, जैसे देखो अभी इगारा बजे ना, हमारे रच्छा मंत्री और हमारे तीनो सेना के परमुक जो है, उन लोग की बैठक होगी, आज फिर से बैठक होने वाला है, टीओडी के उपर चर्चा होगी, तो आप लोग इंतजार करना ठीक हैना, जो कुछ भी होगा, वो सारी चीजे आप लोग को पता चलिये जाएगा, अर्चा माम झाना, य९ बाला हमारे टार्चा में गोग के लाएगशी लोग बैज़ितर."